दोस्तों जो कोमिशन पढ़ेंगे उसका नाम है विनासदूत अंगुठेलाल यह सेकेंड पार्ट है इसका पहला पार्ट है अंगुठेलाल और सारी दुनिया खत्रे में तो पहले आप उसको पढ़ना तभी आपको स्टोरी सही समझ में आएगी वो कोमिश आपको मिल में उठेलाल का फोर्डर होगा उसके अंदर मिल जाएगी और यह जो स्टोरी आप दे रखे इसके पहले पार्ट किये तो मैं स्टोर रहा हूं ताकि आपका मजाए खराब ना हो इसका पड़ लेना तभी स्टोरी सही समझ में आती है तो यहां तक इस्टोरी थी से पहले प बढ़ता हूं इधर लोकप में यानि मेरा संदेक गलत नहीं निकला इस गाउं में कोई जवर्दस चकर चल रहा है हो सकता ठाकूर के खंदे प्रपंदुग रखकर यह चकर प्रोफेसर काकरोश चला रहा हो वरना ठाकूर को यह गाउं खाली कराकर बला क्या लाप सकता है क्योंकि यह गाउं से बहुत दूर और काफी अठकर है मुझे अब ठाकूर रामी सिंग से किसी तरह मिला ही होगा तब ही सारे बाती मालम हो सकती है फिर अंगुठे लाल ने वासन निकलने के लिए मन इमन को योजना बनाई और फटाक और क्या हो राम सिंग तुम च से बरा कोई नहीं होगा तुमारा दिमाग खराब हो गया गया बला मैं तुमसे क्या मजा किया है बखवास मत करो क्या तुमने मेरी कन पटी पर रैप्टा नहीं मारा और यह देखो कांचे फून भी निकल रहा है ओ इस वर की स्वागंत राम सिंग मैं तुमारे और मेरे जो कि किसी भूत प्रेत ने मुझे मारा है दोनों कुछ देर तक बैस करने के पसाद फिर चुप्चा पेरा देने लगे और अंग्ठिलाल ने एक मौगा फिर ताड़कर राम सिंग के दूसरी कनपटी पर एक जोरदार हाथ जमा दिया फटाक हाई मा मर गया हफ हाई अरे अ सुवर के बच्चे अब तुझे जिन्दानी छोड़ूंगा अरे अरे ठेरो यह तुम क्या करें हो कहिए कमबक सस्मुची मुद्पर बोली ना चला दे अगले पल उल्लो की दम लगता मुद रखोने के साचा तु पागल भी हो गया है और दूसरे पलवे दोनों एक दूसर से बुड़ी तरह गुथ है छोड़े मुझे वरना मैं तरह खुन पीजाऊंगा ठेर बेटा मैं अभी तरह सारी दात निकाली देता हूं फिर देखुआ कि इस तरह मेरा खुन पीता है यह दोन तो गई काम से मुझे जल्दी से यहां से निकल लेना चाहिए वरना कहीं और स से पाई आगे तो सब गडबड़ हो जाएगी अगले पल उसका उसका सीदा अजगर की तरह लंबा होकर ताले पर पहुंचा और खट ताला तोटकर उसे पुन डाटाया तो था कजब की फुर्टी से बार निकलाया है इसी तरह लड़ते रहो में चला अरे वह बार कैसे नि दोनों सिपाई में बिजली किसे फुर्टी के साथ अपनी अपनी राइफले संबाल ली मैं कहता हूं रुप जाओ अरना गॉली मार देंगे अब इंसे ने पड़नाई होगा अगले पल हाए उफ यह को इंसानी बूत प्रेत है खत्रे को विशल खत्रे की विशल दो जल दी पी पी पकड़ो के दी फ्रारों हो रहा है विशल और चीखने पुगाने का सवर सुनकर का इस्वाइद दोड़े दोड़े उनके निगट पहुँचे है वह देखो के दी बाग रहा है ओ अत्यार समालो और उसका पिछा करो मैं साब को खबर करता हूं जाओ ठीक है चलो पानुष छोगरे का पिछा करें हैं बकवास बंद करो और फॉरंट जिप निकालो मैं भी पहुचता हूं जी साब सिपाई के बार जाती दरोगाने ठाकुर साब के नंबर मिलाए और समध स्ताफित होते ही ठाकुर साब वह पिदी छोख्रा ने जाने कैसे लोकप से भाग निकला है क्या पकते हो मैं तो है पेले जी उससे सावदान लेने के लिए का था मैंनो उसके लोकप पर दो-दो पहर प्रेदार बैग बठा रखे दे खागुर्साब फिर विपतानी वैके से ताला तोड़कर बाग निकला शुनाने इस्पेक्टर यह है वह हमारे किसी विशे में बहुत बड़ा खत्रा बन सकता है उसकी हरकतों से यह साब जायर हो जाता है कि वह कोई साधान बालग नहीं है अ और इंस्पेक्टर विक्रम सिंग जीप में स्वारो पुलिस सोके से निकल पड़ा डाइवर्ट स्पीड तेज करो और पाई और से चलो जी साब अगले पल जीप तेज गती से उस दिशा में दोड़ पड़ी जिदर अंगुठे लाल गया था इदर अंगुठे लाल आंधी अगले पलांगुठे लाल ने दोर ते दोर चाई ताड जैसे पाड़ का रूप दाण कर दिया अरे वैतो दिन लिगे कुतम मिनाज जितना लंबा हो गया है ये बगवान कई हम सपनातों नहीं देख रहे हैं हाई हाई मुझे तो पक्का विशास हो गया है कि वैस सचमस ही क कोई बूद प्रेत है मेरा कामान तो उसका पिछा करना बंकर दोर वापस लोड चलो अवे चुपकर रहे दिया मने उसे निपकड़ा तो दुरगाजी इमारी वर्दिव तुरा कर हमें चोक पर सर्याम नंगा खड़ा करवा देंगे चलो पिछा करो उसका नहीं भाई मैं त इस मुरोग को यहीं खड़े रहन दो आव हम लोग उसका पिछा करते हैं लेकिन कोई भी समसे सिंग और राम सिंग के साथ अंगुठे लाल का पिछा करने के लिए तेयार नहीं हुआ तभी तेज हवा के साथ पेड़ चर मरा कर गिरने लगा चर चर साए बागो साधिया सारे सिपाई उठे पेरो बाग लिए हाँ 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 उनके नचो अचे होजल होते हैं उठे लाल सामने रूप से में परिवर्टित हो गया वे लोग फिलाल तो जुरू बाग खड़े हुए लेकिन जातक मेरा विचार है वे अपने द्रोगा के साथ जुरू एक बाद फिर मेरी खोज करते हुए यह आएंगे इसलिए मुझे छिप जाना चाहिए तभी अरे शिपाई बद दवासे दोरते हुए क्यों आ रहे हैं यह क्या वा तू इस तरह बाक्यों रहे हो सब लोग अपसे फ्रार होने ओलावाई वे चोक्रा को इंचान नहीं भूद प्रेत ह क्या पक्वास करें हो सब लखन ठीकी कहा रहा है हमने उसे दोरते दोरते ही ताड़ की तरह लंबा वे पाड़ की तरह विशाल होते देखाए और साथ जब उसने बैनक हसी तो उसके मुझे निकलने वाली हवासे तुपान आगे और फेट तूटकर गिनने लगे ओ तुम ल तुम लोग अपने अथियार संबाल करते है रहना मेरे रहते वे तुम लोगों को उसे डिने की कोई जूट नहीं है जी साब लेकिन काफी तलास करने के बाउट जूद भी अंउठे लालू उन्हें नहीं मिला शाब लगता मोका पागरव यहां से दू निकल गया है हाँ ऐसा ही लगता है पगवान का शुकर उससे सामना नहीं हुआ तुम लोग वापस चोखी जाओ और मेरा इंचार करो मैं कुछ आगे जाकर उससे बूत की खोज ख़बर लेता हूँ बहत अच्छा साब अवल्दार और ड्राइवर तुम भी इन लोगों के साथ जाओ जीप में अकिला ही जाओँगा जीशाब ड्राइवर और अवल्दार के इंचे उतरते द्रोगा ने ड्राइविंग सीट संबाले और जीप को आगे बढ़ा दिया शुलो भाईया चोखी चले कम से कम हमारी ज वैकेला लेकिन जाक का रहा है कई ठाकु से ही तो मिलने नहीं जा रहा है तो मुझे उसके साथ जाना चाहिए कुछ चोचर अंग्ठीला जाडियों के पीछे से निकल कर दबे कदमों से द्रोगा के पीछे पहुंच गया मेरे छिपने के लिए इसकी पड़ी जेब से उपि कुछ देर बाद हम तरम तो मेरा विचार ठीक ही निकला द्रोगा साब ठाकुर से ही मिलने जा रहे हैं और पांच मिनट बाद द्रोगा ठाकुर के सामने था मुझे खेद ठाकुर साब की मैं उस च्वगरेत को आप तक नहीं लास्का यह बहुत बुरा हुआ इंस्पेक्ट जाना बहुत जुरूरी था खेद तुम जाओ अब मैं सम देखूंगा उसे लेकिन ठाकुर साब जब गांवाले उसके विचार में पूछेंगे तो मैं क्या जवाब दूँगा लाठी के जोर से गाम लेना फिर मुझे विश्वास है कि यह गाओ एक दो दिन में अपने आप ही खाली हो जाएगा ओ मेरे बारे में ठाकुर की मालूमात काफी आश्यर जनका है कि इसे कैसे पता लगा कि मैं दूसरे ग्रेका हूं कई यह मालूमात इसे प्रफिसर का प्रोस से तो नहीं होई वही मेरे अंगुठेला के रूप के विशे में सब कुछ जानता है खेर पहले मुझे इसकी जेव से निकलकर काई छिप जाना चाहिए और अंगुठेला की जेव से निकलकर एक मेच की याड़े में पहुँच गया अच्छा ठाकुर साब मैं अब चलता हूं लगिए यदि मुझे उस लड़के के विशे में कुछ पता चला तो आपका विशे फोन करूँगा ठेक है द्रोगा के जाने के पसाद मुझे तुर्ण सारी बात उस विशे तर्मानों को चलकर बता देने चाहिए वन्ना गाउव वाले अब कोई भी फजीता कर सकते हैं कहां जा रहे हैं और जैसे ठाकुर उस कमरे से बार निकला अंगुठे लाल उसका पिछा करने लगा जबकि ठाकुर को अपना पिछा के जाने का सपने में भी आबास नहीं था इंदर जब दरोगात पुलिसों के पहुंचा ओ लोगे बीड़ी जरू कोई गपला है लखनपर पुलिस हाई हाई तो रोगा विकरम सिंग मुर्दाबाद हमारा मददगार हमें वापस लोटा हो ओ बीड़ तो बल्वा करने पर उतारू मालम पड़ती है तो बीड़ के दर्ष्टी दरोगा पर पड़ी वेरा दरोगा मारो से अगले पल मारो मारो इस बर्ष्ट को अब मैं क्या करूं बसने का कोई चारा नहीं देख सिपाईों लाठी चार्ज करो यह दि फिर भी यह ना मानतों इन्हें गोली से बुन डालो तुरूंत सभी सिपाई लाठी है लेकर बीड़ पर तूट पड़ेर खटाक तड़ाक अपने उपर एह मानुसिक डंग से लाठी चार्ज होते देख बीड़ भी पुली से गुथ गई फिर जब काफी देर की बिड़नत के बाद भी बीड़ का बुमें नहीं आसकी तो सिपाई नहीं दरोगा कि आदेश पर बंदू के संबाली फायर धाएं अगले पल कतले आम चुरू गया धाएं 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 आएं आएं पारिंग से बीड़ के में कुछ चणों के लिए हड़ बड़र सी जुरू मची लेकिन किसी ने भी वहां से पीट दिखाने की कोशी नहीं की आँ धाएं धाएं मा मेरे वीर भाईयो मेरे जब आज बचो यहीं वक्ते इठका जुआ पत्तर से तो इन सैतानों को मार कर खून के न दिया बादो मुतर अवहली में अंगठे लाल ठागुर का पिछा करता हुआ कि इसी जमी दोज तैकाने की सीडिया उतर रहा था कल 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 साधी इसी तैकाने में कोई छुरंग होगी जिसमें पानी भरा होगा वना पानी क के आवाज नहीं आती तभी आरेन एक्स को मद्दम की मद्दम आवाज अंगठेला के कानों में पड़ी ड्रैड किंग तुमारे ले एक जरूरी सुचना है ओ क्या कोई खास बाद मिस्टर आरेन एक्स हां गाह मालों के साथा तुमारे मुह बहली दादी मा की जानवी खत्र लिया प्रोफेसर कागरोच और ठाकूर रामी सिंगी खबर बाद में लुआ पहले उस जलील कुत्ते दरोगा से इन पड़ देट लेता हूं हवेली से बार निकलते हैं अंगुठेलाल ने सुंदर नोजवान का रूप दान किया और पुलिस चोकी के और उड़ चला अरे व पहुंचा दो पलक जपकते ही सुंदर सुपरमैन पुठेलाल पुलिस चोकी पहुंच गिया जाब भी पुलिस कर्मी और द्रोगा कतलेया मचाई वे थे धाई धाई आओ तभी उठेवा उठेगी दस्टी सरस्वती देवी यहनी अपनी मुह बोली दादी मा पर पड़ी व मैं तो जिन्दा जिन छोड़ूंगा नरा दम हाँ हाँ आज मैं ठाकुर्शाप के एक बहुत बड़ी सर्ददी खतम कर दिये तबी खटाक कोन है छोड़ो मुझे कुट्टे अब मैं तुझे ऐसी उचाई पर लिजा कर छोड़ूंगा जांस छे गिनने के बाद तेरे सिरी के दो थेड़े भी डूणने से नहीं मिलेंगे नहीं छोड़ दो मुझे यह वी चितर नजदारा देख पुलिस कर्मोंगे साथ साथ पते कुछे गराम वासी भी बोचा के से रह गए साथ इश्वार ने हमारी रक्षा के लिए ही इस सूपरमैन को बेजा है जरूर है अंगोठे लाल का को दूशा रूप है अब हमारे साथ नहीं बचेंगे हम उन्हें बचाने के लिए कुछ भी कर भी तो नहीं सकते हैं लेकिन सूपरमैन है कौन भगवान जाने तबी आई किर्णों की बहुत सारे निगली और आई पचाओ पलक जबगते इकई सिपाई किर्णों की चमक के मद्द हवा के जोखों की तरह गाइब हो गए नहीं बागो लेकिन एक भी सिपाई वासे जीवत बच कर भागने में सफल नहीं हो पाया आई उफ आए और सभी सिपाईयों कान दोते हैं अंगुठे लाल धर्ती पर उतर कर जट दादी मा के निगट पहुंच गया आके खोलो दादी मा देखो तुम्हारा अंगुठे लाल तुम्हारे पास लोट आया है अज तुम्हें कुछ नहीं होगा इस्वर की लिला सरस्वती देव में अब भी कुछ नहीं से बागी थी तुम्हें कौन हो बेटा और मेरा अंगुठे लाल का है मैं ही तुम्हारा अंगुठे लाल हूँ दादी मा अगले पल वैंदन ने अंगुठे लाल में परिवर्थित हो गया है कई मैं सबना थपना तो नहीं देख रहा है अश्टे जनक प्लग जपकते बच्चा बन गया कई यह कोई जादुगर तो नहीं है देखो दादिमा अब तो तुम्हें विश्वास हो गया है कि मैं तुम्हारा अंगुठे ही हूँ हाँ बेटा अब मुझे विश्वास हो गया है कि तुम कोई इंसान नहीं बलके बगवान हो नहीं दादिमा बगवान के साथ मेरी तुलना मत करो उस सरो सक्तिमान के आगे तो म मैं एक रेती ले ठीले की रेत के एक कंड के समान बें नहीं हूँ यह सब तो भी ग्यान का छोटा साथ समझ कर भला एक वैग्यानी कुछ अलोगी सक्ति के सामने क्या भी साथ रखता है खेर बेटा तुम जो कोई वैब मुझे एक वचन दो ताकि मैं स्यानतिया हूँ निश्चिंता के साथ अपनी है अब आखरी साथ छोड़ शकूँ नहीं नहीं दादिमा आपसे अपने मनने की बात मत करो तुम तो इस गाउं की सक्ति हो यह दि तुम भीछे लगी तो इस गाउं वालोगा क्या होगा मेरे बच्चे समय बहुत कम है मैं तिम सफरत्या करने से पहले तुम से एक वचन चाती हूँ बोलो दोगे जो रुग दूगा दादिमा बोलो तुम क्या वचन चाती हो मुझे वचन दो कि तुम ठाकूर देशे से शेतानों का अंद के बिना यह गाउं छोड़कर नहीं जाओगे इस गाउं के लोगों को बे सारा छोड़कर नहीं जाओगे मैं वच्छन देता हूं दादी माँ मैं ठाकू रिक्या वो शेतान की पीठ पर हाथ रखने वाले हैवान का भी खात्मा के बेगर इस गाउं से नहीं जाओंगा और अंगुटिलाल का वच्छन पाते ही सरस्वती देवी की करदन एक तरफ को डूलग गई दादी माँ हे देवता ये तुने क्या किया अन्य लोगों के साथ दूसे गर्यागा पासान हर्दे रेड किंग भी सरस्वती देवी की मौतवर पूट पूट कर रोपड़ा काफी देर तक महमातम का दर्चे चाहरा उसके बाद अंगुटिलाल उठ खड़ा हुआ आप लोग अन्य लोगों के साथ दादी माँ के भी अंदीम संस्काइर अपर बंद कीजिए और विश्वास तरके मैं तब तक यहां से नहीं जाओंगा जब तक की दादी माँ को दिया वचन पूरा ने कर लूँगा कहने के साथ ही अंगुटिलाल पूरी सक्ति से एक तर बाग खड़ा हुआ प्रोफिसर ओठाकूर रामी सिंग साओ दान हो जाओ मैं मौत बनकर तुमारे पास आ रहा हूँ लेकिन अब भी पूलिस सोकी से कुछी दूर पहुंचा हुगा कि अचानक वायू से एक सितारा परकट हुआ और तिर्योगती एसाथ अंगुटिलाल के और बड़ा साओ दान रेट किंग वाय सितारा प्रोफिसर काक्रोच का बेचक्र हुए और तुम्हें पास ने के लिए आ रहा है और तुम्हें पास ने के लिए आ रहा है और नेक्स मेरी मदद करो स्वरी रेट किंग इस वक्त मैं आपकी कोई मदद नहीं कर सकता हा मैं अब इस कैट से बाग रहा हूं और बाद मैं आपकी मदद करने की कोशिश करूंगा अगले पला आर नेक्स दुआ के उस बोवंड़ से बाद निकलाया जल्दी ही मिले मदद किंग विदा और आर नेक्स त्रियो गति से एक और उड़ चला पुरे बर्मांड पर उप्टूमत चलाने के लिए पुरी दुनिया पर क्या कैरड़ आए तो दोस्तिस का तीसरा पार्टा है अगुठी लाल और प्रफिसर काकरोच दोस्तो अगर को मिशाब को अच्छे लिए तो अपनी चैनल को सब्स्टाइब जूरू करना और मिलते है अगले पार्ट में